आओ ठीक है। पैसे वो दे देंगे नहीं फिर? न्याय टाइल वाले भी। अरे यार।
सबसे पहले इस टाइटल को समझते हैं, बियॉन्ड कस्टम्स। बियॉन्ड का मतलब हो गया के परे, कस्टम्स। देखो यहाँ पे ये जो कस्टम्स शब्द लिखा हुआ है ये दो मीनिंग दे रहा है। एक तो कस्टम का मतलब होता है ट्रेडिशन। तो कुल मिला के इस Editorial में हम जो बात करेंगे तो उस बात के आधार पे आपको पता चलेगा कि ये थोड़ी सी गैर पारंपरिक बात है, कस्टम्स से हटके है। तो एक तो ये मीनिंग हो गया इसका। दूसरा मीनिंग इसका ये है कि सरकार ने क्या किया है, कुछ ड्रग्स हैं, कुछ औषधि हैं, उनके ऊपर कस्टम्स ड्यूटी को हटा दिया है। यानी कि जो सीमा शुल्क लिया जाता है, कस्टम्स ड्यूटी ली जाती है, तो कुछ औषधियों के ऊपर उस कस्टम्स ड्यूटी को हटा दिया गया है। बियॉन्ड कस्टम्स यानी कि उन दवाओं को कस्टम्स ड्यूटी के परे कर दिया गया है। तो ये दोनों बातें, ये जो टाइटल लिखा गया है ना, इसमें दोनों अर्थ जो है निहित है, दोनों अर्थ जो है छिपे हुए हैं। एक तो है कि ये बात कुछ ऐसी है जो कि परंपराओं से हटके है, गैर पारंपरिक है, और दूसरी बात यहाँ हम बात करने वाले हैं कि सरकार के द्वारा अभी हाल ही में डिसीजन लिया गया है और उसके तहत कुछ जो औषधियाँ हैं उनके ऊपर कस्टम्स ड्यूटी नहीं लगाई गई है। अब Editorial पढ़ेंगे तो और ज़्यादा समझ में आएगा कि क्या बात है। Government must find innovative solutions. Innovative का मतलब होता है कि भाई कुछ नया करना, यूजिंग न्यू मेथड्स और आइडियाज़, कि कुछ नए जो विचार हैं आपके उनका प्रयोग करना है ना, तो कोई नई राह निकालना, उसको हम बोलते हैं innovative approach. Government must find innovative solutions to help people with rare diseases. Rare का मतलब है दुर्लभ। रेयर डिसीजेस का मतलब हो गया कि कुछ ऐसी बीमारी, कुछ ऐसी बीमारियाँ जो कि अनकॉमन है, जो कि सामान्य तौर पे नहीं पाई जाती। तो यहाँ बात कही गई है कि सरकार को ज़रूर जो है करना चाहिए क्या, कुछ ऐसे इनोवेटिव सॉल्यूशंस निकालने चाहिए, यानी कि कुछ नए समाधान निकालने चाहिए उन लोगों की हेल्प करने के जिनको कुछ रेयर डिसीजेस हैं, यानी कि जिनको दुर्लभ बीमारियां हैं। For the state there can be no rest. राज्य के लिए है ना, यहाँ पे फॉर द स्टेट राज्य के लिए, एक तरह से सरकार के लिए, there can be no rest. तो हम यहाँ यह कहना चाह रहे हैं कि राज्य के लिए या सरकार के लिए कोई रेस्ट नहीं हो सकता, यानी कि सरकार को या राज्य को हमेशा लोगों के लिए काम करते रहना पड़ता है।
Vigil should be constant. Vigil का मतलब हो गया एक तरह से लगातार निगरानी करना, सतर्कता बनाए रखना। विजिल शुड बी कांस्टेंट, तो कुल मिला के सरकार की तरफ से लगातार सतर्कता बनाई रखी जानी चाहिए। एंड द एंडेवर, एंडेवर का मतलब है यहाँ पे प्रयास, एफर्ट, शुड बी, और जो प्रयास किया जाना चाहिए वो प्रयास होना चाहिए टू एड्रेस इश्यूज, ऐसे मुद्दों का, ऐसे मुद्दों का समाधान करने के लिए। या एड्रेस का मतलब है समाधान, इश्यूज का मतलब हो गया मुद्दे, रिलेटिंग टू यानी कि ऐसे मुद्दे जो कि संबंधित हैं द पब्लिक्स वेलफेयर कंटिन्यूअली, या कंटिन्यूअली का मतलब हो गया लगातार, वेलफेयर का मतलब हो गया कल्याण, पब्लिक्स वेलफेयर का मतलब हो गया कि जनता के कल्याण से जुड़े हुए जो मुद्दे हैं उन्हें लगातार समाधान करने के लिए, उनका लगातार समाधान करने के लिए सरकार को प्रयासरत रहना चाहिए। अ क्लासिक एक्सपोजिशन, एक्सपोजिशन का मतलब है यहाँ पे एक तरह से एक्सप्लेनेशन। आगे देखते हैं। A classic exposition of this principle is the centre's announcement. तो कुल मिला के ये जो बात हमने की इसका एक बहुत ही अच्छा एक्सप्लेनेशन इस सिद्धांत का, यानी कि कौन से सिद्धांत की हमने बात की, सिद्धांत ये है कि राज्य को प्रजा के कल्याण में लगातार प्रयासरत रहना चाहिए। तो ये जो सिद्धांत है इसका एक्सप्लेनेशन जो है हमें यहाँ देखने को मिलता है। कहाँ? अभी हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा एक अनाउंसमेंट की गई, एक घोषणा की गई, प्रोवाइडिंग, उपलब्ध कराते हुए, यानी कि उस अनाउंसमेंट में ये बात कही गई है full exemption from basic customs duty. Exemptions का मतलब एक तरह से छूट देना, from basic customs duty for all drugs and food imported for, import का मतलब है आयात करना, for treatment of rare diseases. Rare diseases ये वर्ड कई बार रिपीट होगा इस Editorial में। रेयर डिसीज का मतलब है दुर्लभ बीमारी, यानी कि ऐसी बीमारी जो कॉमन नहीं है, उसके लिए कहा गया है रेयर डिसीजेस। और ये रेयर डिसीजेस जिनको कि सूचीबद्ध किया गया है, listed under the national policy for rare diseases. देखो एक पॉलिसी है, उसका नाम है national policy for rare diseases. इस पॉलिसी के अंतर्गत जिन रेयर डिसीजेस को सूचीबद्ध किया गया है उन बीमारियों से संबंधित जो भी ट्रीटमेंट है या उन बीमारियों से संबंधित जो भी फूड या जो भी ड्रग्स हैं जिनको कि इंपोर्ट किया जाता है, उनको सरकार ने बेसिक कस्टम्स ड्यूटी में छूट दी है। एग्जम्पशन का मतलब है छूट देना, यानी कि सरकार ने ये बात उपलब्ध कराई है कि ये जो रेयर डिसीजेस हैं इनसे संबंधित कोई भी फूड है या ड्रग्स है वो इंपोर्ट की जाती है तो उन पे कस्टम्स ड्यूटी नहीं लगेगी। And anti cancer drugs pembro pembrolizumab है ना, ये एक एंटी कैंसर ड्रग का नाम है पेम्ब्रोलिजुमैब। तो ये यहाँ पे हमने बात की कि एंटी कैंसर ड्रग हो गई, इसके अलावा अन्य रेयर डिसीजेस से जुड़ी हुई ड्रग्स हो गई, फूड हो गए, इनके इंपोर्ट पे, इनके आयात पे सरकार ने कस्टम्स ड्यूटी में रियायत दी है, छूट दी है। This adds benefits, this adds benefits. अब देखो कुल मिला के सरकार के द्वारा ये जो अनाउंसमेंट की गई है कि भाई रेयर डिसीजेस से संबंधित ड्रग्स अगर इंपोर्ट की जाती हैं तो उनमें जो कस्टम्स ड्यूटी है उसमें जो है छूट दी जाएगी। अब इस घोषणा के साथ जो है दिस एड्स बेनिफिट्स, पहले जो बेनिफिट्स प्राप्त हो रहे थे beyond those already incorporated in the policy, यानी कि ये जो पॉलिसी की हमने बात की national policy of rare diseases, इसके तहत पहले ही कई सारे आप कह सकते हो कि एडवांटेज जो है दिए जा रहे थे लोगों को, अब उसमें कुछ एडवांटेज और ऐड हो गए हैं। This adds benefits beyond those का मतलब है के परे, ऑलरेडी इनकॉर्पोरेट का मतलब है शामिल कर लेना in the policy originally formulated in 2017। अगर हम बात करें ये जो एन पी आर डी यानी कि national policy for rare diseases है, ये मूल रूप में कब निर्मित की गई थी? 2017 में जो है ये मूल रूप में निर्मित की गई थी। Beyond those already incorporated in the policy finalized, finalized just under a year ago. तो कुल मिला के एक साल पहले इस पॉलिसी को जो है फाइनल किया गया और उसमें जो फ़ायदे रखे गए थे उन फ़ायदों में ये एक फ़ायदा और जुड़ गया है। हालांकि ये जो पॉलिसी है ये मूल रूप में कब बनाई गई थी? 2017 से ही इसकी शुरुआत हो गई थी। In order to avail this exemption, तो सरकार के द्वारा ये जो छूट उपलब्ध कराई गई है इसको अवेल करने के लिए, यानी कि इस एग्जम्पशन का लाभ उठाने के लिए द इंडिविजुअल इंपोर्टर, कि जो भी व्यक्तिगत इंपोर्टर है, यानी कि जैसे जिस व्यक्ति को बीमारी है और वो व्यक्ति अपनी बीमारी से जुड़े हुए औषधि को इंपोर्ट करना चाहता है, मस्ट प्रोड्यूस अ सर्टिफिकेट, तो उसे जो है एक सर्टिफिकेट दिखाना होगा फ्रॉम स्पेसिफाइड अथॉरिटीज़, कि संबंधित अथॉरिटीज़ से संबंधित अपना सर्टिफिकेट उसे प्रस्तुत करना होगा और उसके बाद जो है उसको एग्जम्पशन मिल जाएगा। Medicines generally attract basic customs duty of ten percent. Generally अगर हम बात करें तो जो मेडिसिन्स होती हैं उनके ऊपर अट्रैक्ट का मतलब है एक तरह से जो मेडिसिन्स हैं उनके ऊपर सामान्य तौर पे दस प्रतिशत की कस्टम्स ड्यूटी लगती है। While some categories of life saving drugs vaccines get concession, concession का मतलब है छूट मिलना। हालाँकि कुछ कैटेगरीज हैं जैसे कि लाइफ सेविंग ड्रग्स या वैक्सीन्स, यानी कि जीवन बचाने के लिए जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी वैक्सीन्स है या ड्रग्स हैं उनको थोड़ी सी छूट मिल जाती है, उनको कंसेशन मिल जाता है। और एग्जम्पशन, देखो कंसेशन का मतलब है थोड़ी सी रियायत मिल जाना और एग्जम्पशन का मतलब है एक तरह से पूरी तरह से छूट दे दी गई, पूरी तरह से उसको टैक्स फ्री कर दिया गया या ड्यूटी फ्री कर दिया गया। Exemptions have already been provided to specified drugs for the treatment of spinal muscular atrophy और ड्यूचेन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी। देखो यहाँ पे ये जो बीमारी की हम बात कर रहे हैं ना, स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी, ये क्या है, एक तरह की बीमारी होती है। इसमें हमें क्या देखने को मिलता है कि धीरे-धीरे जो व्यक्ति है उसके मसल्स जो हैं वो बहुत ही कमज़ोर हो जाते हैं और वो बहुत ही ज़्यादा एकदम कमज़ोर पड़ता चला जाता है। इस लाइन में हम ये कहना चाह रहे हैं कि ऑलरेडी जो है एग्जम्पशंस दिया गया है, have already been provided to specified drugs, यानी कि कुछ जो चुनिंदा ड्रग्स हैं जिनका कि प्रयोग किया जाता है स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी में, उनको जो है ऑलरेडी छूट दी गई है। Rare diseases are a group of diseases that occur, occur का मतलब है घटित होना। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं रेयर डिसीजेस, ये इस तरह की डिसीजेस हैं जो कि हमें देखने को मिलती हैं infrequently in the community and as such patients that occur infrequently. देखो फ्रिक्वेंटली का मतलब है लगातार आपको देखने को मिल रही है कोई बीमारी, इनफ्रिक्वेंटली का मतलब है कि भाई कभी हुई किसी को, कभी नहीं हुई, लंबे समय तक नहीं हुई। तो कुल मिला के इनका कोई सिस्टम नहीं है, कोई पैटर्न नहीं है कि रेगुलरली ये देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पे ही हम यही कहना चाह रहे हैं कि जो रेयर डिसीजेस हैं ये इस तरह की बीमारियाँ हैं जो कि कम्युनिटी में इनफ्रिक्वेंटली अपीयर होती हैं।
And as such patients are disadvantaged. तो इन रेयर डिसीजेस के कारण क्या होता है, जो मरीज होते हैं वो डिसएडवांटेज्ड हालत में होते हैं। क्यों? By the lack of volumes. Lack का मतलब है कमी, वॉल्यूम्स का मतलब है मात्रा। दैट यूजुअली स्पर, स्पर का मतलब होता है एनकरेज करना, किसी चीज़ को प्रोत्साहित करना। देखो, विभिन्न जो कंपनीज होती हैं जिनके द्वारा ड्रग्स या औषधियाँ बनाई जाती हैं, तो कोई भी कंपनी औषधि क्यों बनाती है? इसलिए बनाती है क्योंकि उसे ज़्यादा मात्रा में प्रोड्यूस करना होता है, क्योंकि भाई कंपनी जो है उनको अपना बेनिफिट चाहिए होता है। तो दिक्कत यहाँ पे ये खड़ी हो जाती है कि ये जो रेयर डिसीजेस होती हैं इनको बनाने के लिए जो कंपनी होती हैं उनको किसी तरह का प्रोत्साहन नहीं होता। भाई उन्हें पता है कि ये बीमारियाँ बहुत कम लोगों को होती हैं, तो इस बीमारी को लेकर ड्रग्स क्यों बनाई जाए, औषधि क्यों बनाई जाए, ये बात हम यहाँ पे कहना चाह रहे हैं कि जनरली जो रेयर डिसीजेस होती हैं ये कम्युनिटी में हमें इनफ्रिक्वेंटली देखने को मिलती हैं, इसलिए इन डिसीजेस के जो मरीज होते हैं वे बहुत ज़्यादा डिसएडवांटेज्ड हालत में होते हैं। क्यों? क्योंकि by the lack of volumes that usually spur pharmacological, pharma, pharmacological companies into producing life saving medicines. देखो, जो भी आप कह सकते हो कि जो फार्मा कंपनीज होती हैं इनको एनकरेजमेंट कब मिलता है कि भाई ये जो है प्रोड्यूस करें, निर्मित करें, लाइफ सेविंग मेडिसिन्स जो है बनाएं, तो इनको एनकरेजमेंट तभी मिलता है जब इन्हें पता होता है कि भाई ये बीमारी लगातार होती रहती है और इसको बहुत ज़्यादा मात्रा में बनाने की ज़रूरत है। जब इन फार्मा कंपनीज़ को पता होता है कि ये बीमारी रेयर डिसीजेस में आती है तो फिर ये फार्मा कंपनीज जो है ना इस बीमारी की ओर ज़्यादा ध्यान नहीं देती और इसे प्रोड्यूस नहीं करती है ना। तो ये एक आप कह सकते हो सिचुएशन हमें देखने को मिलती है। वाइल जबकि some of these diseases do not have any described treatment methodologies wherever treatment exists, while some of these diseases, कि ये जो रेयर डिसीजेस की हमने बात की इनमें से कुछ बीमारियां होती हैं जिनके लिए ये नहीं बताया गया है, described, some of these do not have any described treatment methodologies, कि भाई ये जो रेयर डिसीजेस हैं इनमें से कुछ डिसीजेस जो हैं इनका ट्रीटमेंट किस तरह से किया जाएगा, क्या मेथड रहेगा, तो उसका, उसको डिस्क्राइब नहीं किया गया है। लेकिन when wherever treatment exist, लेकिन जहाँ कहीं ट्रीटमेंट उपलब्ध है, The drugs have to be imported. तो फिर क्या करना पड़ता है ऐसी हालत में अगर जहाँ ट्रीटमेंट उपलब्ध है तो जो ड्रग्स हैं यानी कि संबंधित बीमारी से संबंधित जो औषधि है उसे इंपोर्ट करना पड़ता है, आयात करना पड़ता है। And cost are prohibitive. Prohibitive का मतलब है एक्सेसिवली हाई, बहुत ही ज़्यादा हाई। तो कुल मिला के जब इन ड्रग्स को इंपोर्ट किया जाता है तो इनकी जो कीमत है वो कुछ ज़्यादा ही हाई होती हैं। Putting it out of the reach of most people, और इसके कारण आउट ऑफ द रीच का मतलब है पहुंच से बाहर हो जाना, कि भाई ये जो ड्रग्स हैं जिनको कि इंपोर्ट करना पड़ता है और जब इंपोर्ट किया जाता है तो इनकी कीमत बहुत ज़्यादा होती है और इसके कारण अधिकांश पीपल जो हैं वे इन्हें अफोर्ड नहीं कर पाते। ये मेडिसिन्स अधिकांश पीपल के आउट ऑफ रीच चली जाती हैं, उनकी पहुंच से बाहर हो जाती हैं। The N P R D estimates that for a child, अब देखो एन पी आर डी में इस बात को आकलित किया गया है। एस्टिमेट का मतलब होता है एक अंदाज़ा लगाना कि भाई जैसे एक मकान आप बना रहे हो तो आप एस्टिमेट लगाते हो कि भाई कितना खर्चा आ जाएगा। तो national policy for rare diseases में इस बात को एस्टिमेट किया गया है that for a child weighing ten K G, की एक बच्चा है जिसका वजन है दस K G, the annual cost of treatment for some rare diseases may vary from rupees ten lakh to more than rupees one crore per year. The annual cost of treatment for some rare diseases, कि यहाँ पे अगर हम बात करें कि कुछ जो रेयर डिसीजेस हैं उनके ट्रीटमेंट की जो वार्षिक कॉस्ट है, है ना, कि भाई एनुअली एनुअल कॉस्ट जो है मे वेरी, वेरी का मतलब है कि भाई इतने से इतने के बीच में वो जो है वेरी करती है ना, चेंज होती रहती है। From rupees ten lakh to more than rupees one crore per year. तो कुल मिला के कुछ जो बीमारियां हैं, जैसे कि हमने बात की एक बच्चा है और वो बच्चा लगभग उसकी, उसका वेट कितना है, टेन के जी है। अब इसका जो ट्रीटमेंट होगा वो ट्रीटमेंट जो है वेरी कर सकता है कितने से कितने लाख के बीच, दस लाख से लेकर एक करोड़ तक। With treatment being life long, और ये ट्रीटमेंट जो है लाइफ लॉन्ग चलेगा, मतलब उस बच्चे के लिए पूरे जीवन भर। एंड ड्रग डोज, और जो ट्रीटमेंट उसे दिया जाएगा, जो औषधि उसे दी जाएगी और उस औषधि की जो कीमत रहेगी इंक्रीजिंग विथ एज, वो बच्चे की उम्र के साथ उसकी आप कह सकते हो कि जो ड्रग डोज है और उसकी जो कीमत है वो बढ़ती जाएगी। And weight increasing with age and weight, यानी कि बच्चे के उम्र और उसके वजन बढ़ने के साथ साथ जो खर्चा है मेडिसिन्स का वो भी बढ़ता जाएगा।
The duty exemptions will lead to substantial, substantial का मतलब है काफ़ी हद तक, काफ़ी मात्रा में सेविंग्स फॉर पेशेंट्स। तो कुल मिला के जो ड्यूटी एग्जेम्पशंस दी जाएगी, एक तरह से जो छूट दी जाएगी, विल लीड टू, देखो लीड टू का मतलब है कारण बनना, किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में ले जाना, lead to substantial savings for patients. तो कुल मिला के ये जो कस्टम ड्यूटी, कस्टम्स ड्यूटी में एग्जेम्पशन दिया गया है, जो छूट दी गई है, इसके माध्यम से क्या होगा? इसके माध्यम से ये होगा कि काफ़ी हद तक जो पेशेंट्स हैं उनको एक तरह से सेविंग्स में थोड़ी राहत मिलेगी। ऑर्गेनाइजेशंस लॉबिंग, लॉबी का मतलब है कि भाई किसी चीज़ को फेवर करना। Lobbying for support for patients with rare diseases, कि कई सारी ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं जो मिलके इस बात को सपोर्ट कर रही हैं कि भाई ऐसे जो पेशेंट्स हैं जिनको रेयर डिसीजेस हैं उनके लिए कुछ किया जाए, है ना, उनको थोड़ी सी राहत दी जाए। तो इन जो ऑर्गेनाइजेशंस ने हैव वेलकम्ड द मूव, इन ऑर्गेनाइजेशंस ने क्या किया है, ये जो कदम है सरकार का इसका स्वागत किया है। Which will grant much needed relief to patients and their families. अब इसके माध्यम से क्या होगा, Organizations lobbying for support for patient with rare diseases have welcomed the move, यानी कि विभिन्न ऑर्गेनाइजेशंस ने जो रेयर डिसीजेस के जो पेशेंट्स हैं उनके सपोर्ट में काम कर रही थी, उन्होंने इस कदम का स्वागत किया है। इस कदम से क्या होगा, which will grant much needed relief. Much needed relief का मतलब है एक ऐसी राहत जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी इन पेशेंट्स को। तो जिस राहत की इन पेशेंट्स को सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी वो राहत इस कदम से इन पेशेंट्स को प्राप्त हो जाएगा और उनके परिवारों को भी वो राहत मिलेगी। A ray of hope in an otherwise bleak, bleak का मतलब होता है निराशाजनक, होपलेस ट्रीटमेंट सीनेरियो। अगर देखो ये कदम नहीं उठाया जाता तो इसके अलावा अगर हम बात करें अ रे ऑफ होप, तो कुल मिला के ये जो है एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये जो कदम उठाया गया है ये एक तरह से उम्मीद की किरण है। इन एन अदरवाइज, और अन्यथा अगर हम देखें, अगर ये जो कदम है इसके, इसको हटा दिया जाए तो अन्यथा अगर हम देखें तो ये जो पूरा की पूरा ट्रीटमेंट सीनेरियो है ये बहुत ही ज़्यादा ब्लीक है, बहुत ही ज़्यादा एक तरह से पेशेंट जो है उसकी ज़िंदगी बहुत ही, आप कह सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा निराशाजनक होती है, दुखों भरी होती है, अंधकारमय होती है। तो ये जो ब्लीक है इसका जो मीनिंग है ना वो यही है, ग्लूमी, सैड, होपलेस। तो कुल मिला के वैसे तो आप कह सकते हो कि ये जो पूरा की पूरा ट्रीटमेंट सिनेरियो है ये बहुत ही ज़्यादा, आ, बहुत ही ज़्यादा निराशाजनक है, लेकिन इसमें एक आशा की किरण जो है वो इस कदम के माध्यम से सरकार ने डाली है।
वाइल रेयर डिसीजेस, जबकि जो रेयर डिसीजेस हैं उनको डिफाइन किया गया है by their infrequent occurrence in the population. देखो जो पॉपुलेशन होती है उसमें अकरेंस का मतलब है घटित होना। जनता में ये जो बीमारी है ये इनफ्रिक्वेंटली देखने को मिलती है ना, यानी कि फ्रिक्वेंटली लगातार नहीं देखने को मिलती, कभी किसी को हो गई कभी किसी को हो गई, है ना, एक सिस्टमेटिक या एक पैटर्न देखने को नहीं मिलता। The sheer number of diseases, देखो ये जो शीयर है इसका प्रयोग हम करते हैं एम्फेसिस देने के लिए, किसी चीज़ पर जोर देने के लिए। जैसे हम कहें the sheer number of students, तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि भाई स्टूडेंट्स की जो संख्या थी, यानी कि जोर देना किसी चीज़ पर, है ना। The sheer number of diseases estimated between 7000 to 8000 conditions. अब देखो ये जो रेयर डिसीजेस हैं इनमें लगभग 7000 से 8000 कंडीशंस जो हैं वो आकलित की गई हैं। 450 of them have been reported from hospitals in India. तो देखो लगभग ये जो रेयर डिसीजेस हैं इनके टाइप बताए गए हैं कि लगभग 7000 से 8000 हो सकते हैं, और इनमें से 450 जो हैं भारत के हॉस्पिटल्स के माध्यम से हमारे पास जो है रिपोर्ट दर्ज की गई है, यानी कि भारत के हॉस्पिटल्स में से ये बताया गया है, यानी कि 450 ये जो रेयर डिसीजेस है ना इनको बताया गया है। And the number of people with some form of rare diseases in India, और अगर हम बात करें भारत के संदर्भ में उन लोगों की संख्या जो रेयर डिसीजेस से पीड़ित हैं, तो लगभग कितनी संख्या है, एन एस्टिमेटेड 100 मिलियन, उसका आकलन किया गया है लगभग 100 मिलियन लोग जो हैं वो किसी न किसी रूप में रेयर डिसीजेस से पीड़ित हैं। 100 मिलियन का मतलब हो गया लगभग 10 करोड़। मेक इट अ प्रॉब्लम, तो कुल मिला के ये जो आंकड़े हैं ये आंकड़े make it a problem that can not be ignored, है ना। तो इनके माध्यम से आप कह सकते हो कि ये एक ऐसी समस्या है जिसे इग्नोर नहीं किया जा सकता। When the N P R D was released, कि जब एन पी आर डी को रिलीज़ किया गया, यानी कि नेशनल पॉलिसी फॉर डिसीजेज जो है जब इसको रिलीज़ किया गया, इट अंडरलाइन, अंडरलाइन का मतलब है हाईलाइट करना, रेखांकित करना किसी चीज़ को। द मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड का मतलब है किसी चीज़ की तीव्रता, किसी चीज़ का पैमाना, कि भाई कोई समस्या जो है वो किस हद तक है। When the NPRD was released it underlined the magnitude, कि जब एनपीआरडी को रिलीज़ किया गया तो इस एनपीआरडी के माध्यम से ये जो बीमारी है, इस बीमारी से जो लोग पीड़ित हैं, उसकी तीव्रता को हाईलाइट किया गया। And specified that demands could only be considered और इस एनपीआरडी में इस बात को विशेष रूप से कहा गया कि जो डिमांड्स हैं, डिमांड्स का मतलब है यहाँ पे जो पेशेंट हैं उनको जिन ड्रग्स की डिमांड है, तो ये जो डिमांड्स है could only be considered. Consider का मतलब है विचार करना कि पेशेंट की मेडिसिन से संबंधित जो डिमांड्स हैं उन पर विचार किया जा सकता है। कब? In the context of the, इस संदर्भ में, in the context of the available scarce resources, उपलब्ध, देखो स्केर्स का मतलब है बहुत ही कम, कि भाई देखो बहुत उपलब्ध बहुत ही कम संसाधन जो हैं उनको ध्यान में रखते हुए पेशेंट की जो डिमांड्स हैं उन पर विचार किया जा सकता है। अब यहाँ पे फाइनली ये बात कही गई है कि भाई कुल मिला के ये जो बीमारियाँ होती हैं इनसे जुड़े हुए जो रिसोर्सेस हैं, यानी कि इन बीमारियों के ट्रीटमेंट के लिए जो रिसोर्सेस हैं वे ऑलरेडी काफ़ी कम हैं, इसलिए that would have to be used judiciously. Judiciously का मतलब हो गया विवेकपूर्ण तरीके से, बुद्धिमानीपूर्ण तरीके से। तो इसलिए इन कम संसाधनों, इन, इन कम संसाधनों को बहुत ही बुद्धिमानी से प्रयोग करना होगा। वाइल स्ट्राइकिंग अ नोट, देखो स्ट्राइक अ नोट का मतलब होता है एक पर्टिकुलर फीलिंग जो है उसे अभिव्यक्त करना। While striking a note for the goal of affordable health care, देखो गोल का मतलब है उद्देश्य, अफोर्डेबल का मतलब है जिसका खर्चा आसानी से उठाया जा सके, उसको हम कहेंगे अफोर्डेबल। तो लगातार इस गोल की बात होती है क्या कि जो हेल्थ केयर है यानी कि जो स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं वे सभी के लिए अफोर्डेबल होनी चाहिए, यानी कि सभी व्यक्ति, गरीब हो चाहे अमीर हो, हर व्यक्ति जो है हेल्थ केयर को अफोर्ड कर सके, ये हमारा उद्देश्य होना चाहिए। तो इसी उद्देश्य के साथ अपने सुर को मिलाते हुए, है ना, स्ट्राइकिंग ए नोट का मतलब है कि भाई आप भी कुछ वैसे ही विचार रखते हो, है ना, आप भी कुछ उसी तरह की फीलिंग जो है एक्सप्रेस करते हो। तो कुल मिला के ये जो गोल है अफोर्डेबल हेल्थ केयर का, इसी को एक तरीके से सपोर्ट करते हुए द गवर्नमेंट मस्ट इंश्योर, सरकार को इस बात को जरूर सुनिश्चित करना चाहिए that its directions are followed, कि सरकार के द्वारा जो भी डायरेक्शंस दिए गए हैं उन्हें, उनका पालन किया जाए फुल, पूरी तरीके से। बिसाइड्स का मतलब है के अलावा, के अतिरिक्त। तो कुल मिला के ये काम तो करना ही है कि जो भी डायरेक्शंस सरकार के द्वारा दिए गए हैं उनका पूरी तरीके से पालन किया जाए। इसके अलावा हमें और क्या करना है, सरकार को और क्या करना है, स्टे का मतलब है बने रहना, द कोर्स, कोर्स का मतलब है यहाँ पे मार्ग, स्टेइंग द कोर्स, तो कुल मिला के इस मार्ग पे भी हमें लगातार बने रहना है। किस मार्ग पे? टू इनोवेट सॉल्यूशंस। इनोवेट का मतलब मैंने आपको बताया कि भाई कुछ नया तरीका ढूंढना है ना, कुछ नई बात जो है उसे ईजाद करना, कुछ नई राह निकालना। तो कुछ कुल मिला के हमें इस मार्ग पे भी लगातार काम करना होगा कि इस कैटेगरी के जो पेशेंट्स हैं उनके लिए कोई नई राह निकाली जाए, यानी कि उनकी बीमारी को ट्रीट करने के लिए कोई नया समाधान जो है ढूंढा जाए। इस कोर्स पे भी हमें लगातार काम करना होगा। ये था हमारा आज का Editorial.